फ्रेंड्स अगईन आज हम बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं फर्स्ट एड इन होमियोपैथी आप में से ही किसी का यह क्वेशन था और थाट कि यह बहुत इंपोर्टेंट है जो इनिशियल बिगिनर हैं को पता होना चाहिए हमारी कौन सी रेमेडीज हैं जो हमें एक्यूटली सदन बहुत हल्प करती हैं कई सारी पैथलोजी में कई सारी सदन ओंसेट ओफ डिसीज़ में सो वी विल डिसकस टुड़े फर्स्ट एड इन होमियोपैथी जिस तरह से आपको पता होगा कि अलोपैथी में फर्स्ट एड बनाके रखते हैं मतलब ड्रेसिं मटीरियल परसे तमोल इस तरह से हम सभी को पता ही क्योंकि हम बहुत फैमीलियर है उस पैथी के साथ तो similarly होमियोपैथी में भी हम फर्स्ट एड अपने पास जो ड्रास्टिकली और सांटिफिकली बहुत अच्छा काम करती है हमें बहुत अच्छे रिजर्स देती है सो स्टे टून फ़र कम्प्लीट वीडियो फ्रेंट्स welcoming you all in my page लान होमियोपैथी विद डॉक्टर जी उती तिवारी यहाँ पर सिर्फ मेरा एक ही एम होमियोपैथी को वर्ल्ड वाइड स्प्रेट करना सही होमियोपैथी को स्टेबलिश करना सही लोगों को गाइड करना सो चलिए हम शुरू करते हैं अपना वीडियो फ्रेंट्स फस्ट एड का मतलब क्या होता है पहले तो थोड़ा से जान करें इसके बारे में या ब्लीडिंग करने लगा वो पार्ट तो हमें क्या पता होना चाहिए एकदम से डायरिया लूज मोशन होने लग गए तो यह चीजे हैं जो जनरली हर कोई किसी ना कभी न कभी इससे सफर करता है तो उसमें होमेपती का क्या रोल है है की नहीं इसको जान लेते हैं सबसे पहली जो रेमटी है हमारी आप लोगोंने कई बार इसके नाम सुने होंगे और मैंने उसके पर कम्प्लीट वीडियो भी लिया हुआ है शौट वीडियो भी पर लिया हुआ है जिसे की इसका सही एक्षान और सही सिम्टोमेटरोजी आप तक पहुँच जाए तो फिजिकली भी द्राफ्ट वेयर यह थंडी हवा लग गई है कुछ भी इस तरह से हुआ कि फीवर आ गया सिरदर्द हो गया और पेशेंट इस आस्किंग फर वर्टर के मुझे पानी चाहिए पानी चाहिए और एक एंजाइटी दिख रही है तो वहां पर हम एकोनाइट के जाते हैं सदननेस में दूसरी रेमेडी भी है मैंने कमपेरिटिव स्टडी भी की हुई है ताट इस बैलाडोना बैलाडोना इस अलसो वेरी वेरी गुड रेमेडी फोर सदन ऑंसेट अफ हैडएक फीवर सोथ्रोग कोई भी इस तरह का प्रॉब्लम वहां पर जो सिम्टोम जरनेस नहीं है मेरे बैलाडोना के थ्रू जाते हैं इस तो अरफ है इस टू अरफ है वेरी जर्टो रेमेडी डिप्रेंटीशन के लिए मेरे वीडियो जरूर देख लीजीज़ आ पढ़ा हुआ है वहां पर मेरे चैनल पर नेक्स्ट जो हमारी रेमडी रहेगी वो किस पारे में ले ले अपन आर्ट निकाले लेते हैं क्योंकि इंजुरी में भी टाइप ओफ इंजुरी होती हैं जिसे ब्लंट इंजुरी हो गई किसी कोई एकदम से कोई हैवी ऑब्जेक्ट आकर के गिर गया बॉडी पार्ट में सिर में गिर गया पेशन एकदम शॉक में चला गया यह शोल्डर में पैरो में कहीं भी बॉडी के किसी पार्ट में कोई हैवी ऑब्जेक्ट भारी सामान 25 किलो 50 किलो एक क्विंटल का गिर गया और उसके बाद जो पुरा पार्ट है वो ब्लू पढ़िया पुरा जो ब्लड है वहाँ पे रुक गया और ब्लाट पार्ट बेगें ब्लू पुरा नीला पढ़िया और वहाँ पर पेशन शॉक में जा रहा है उसके बाद भी कह रहा है I am good मुझे कुछ नहीं हुआ मैं ठीक हो और एकदम से वह बेहोश हो जाता है ऐसी सिचुशन में हम आरनिका के थू जा सकते हैं बट इस सिंटम नीट क्रेट ऑब्सर्वेशन राइट तो इसको आप स्किप मत करिएगा जब आप ऑब्सर्व करें आप समझ पाए क्योंकि देखिए जो immediate remedy है फास्ट की बात कर रह हमें चीजे अच्छे से ऑब्सर्व करनी आती है तो हमें बोडी के पार्ट को सही से ऑब्सर्व करना है उसका mental behavior उसका physical जो भी महाँ पे जुरी हुई है अगर स्प्रेन आ गया पैर मोड़ गया एक दम से तो हम रश्टॉक्स के थू जाते हैं रूटा के थू जाते हैं पहले कदम पेशिंट रखी नहीं पा रहे और फिर अगर रख के चल रहा है दिरे दिरे थोड़ा सा रिलीफ लग रहा है या फिर स्प्रेन में आप होते हैं वहाँ पर ब्लीडिंग है वी ब्लीडिंग होने लगी तो उसमें आप स्टैफिस अगरिया के थू जा सकते हो इमेडियेटली बहुत अच्छा एफेक्ट मिलेगा दन जब तक पेशेंट अपन होस्पेटलाइज हो सकता है उसको सारी चीजें मिल सकते हैं फिर आप कहीं बाहर जाते हो पार्टी में गए या तूर पे जाते हैं ट्रेवल पे निकले और वहां मोशन लग गए अब वह जो मोशन लगे उनके लिए कौन सी रेमडी होनी चाहिए उनके पीछे कारण क्या कारण तो एक हो सकता है है हैवी डाइट आपने फैटी फूद जाद ले यह इन-डिजेशन हो गया वो खाना पचा ही नहीं वह यह तो सुभा का था यह तो कल का जिसे कौन सा फूद बोलते है एक्जक्ली वर्ड नी आ रहा है मझे तो ऐसे फूद में आप आरसेनिक अलम के थू जाते है या फिर फ्लचलेंस हाई फ्लचलेंस विद कॉंस्टिपे और जानकारी चाहिए कि नक्स वर्ड का क्या रियेक्शन आएगा आर्स का क्या आएगा तो हमारे वीडियो हैं मेरे लानोवेपती चैनल पे आप उसको जाकर के देख सकते हैं पोडोफाइलम इस अपर लोगों ने पूछा के लिए क्या कर सकते हैं तो देखिए हमें सिम्टोमेटरोजी तो चाहिए ही ना पेशेंट के सिम्टम्स चाहिए वाटरी डायरिया एकदम फ्लुएंट डायरिया हो रहा है चार पांच छे कॉस्टेशन आपको पता नहीं है अफंसिव है तो आप पोडोफाइलम के थ्रू जा सकते हैं जो पी वाली बात करी थी आपने की 4-5 पी रहता उसमें तो यस आप उनके थ्रू पोडोफाइलम का प्रस्क्रिप्शन कर सकते हो अधर रेमिडी है एकदम से वालेंट हैड़क या फीवर हो जाए तो उहां पर साथ में आप अधर रेमिडी लाइक आरसेनिक अलबम रख सकते हैं ऐसी रेमिडी जहां पर पेशिंट को एकदम से एंजाइटी डवलब हो जाए किसी भी बात से कई बार लोग ट्रेवल करने जाते हैं या घर पे कोई बात हो गई तो एकदम से उनके अधर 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 करते हैं बट हमें जो पेशिंट है उसको सही से उबसर्व करना उसके सिम्टम सही से कलेक करना बहुत बहुत सवरी होता है यह कुछ छे से साथ रेमिडी थी जिनके बारे में डिसकस किया और भी रेमिडी जो हमारी फर्स्ट एड किट में होना चाहिए जो इसेंशल है बट नेक्स्ट किस टॉपिक में आपको वीडियो चाहिए मुझे जरुबर पताईएगा so this is all for today friends thank you so much